नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 27 नवंबर 2022 रविवार का दिन है। मार्क्स इस माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि और नक्षत्र है पूर्वाषाढ़ा। गंड नामक योग बन रहा अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह सैंतालीस से दोपहर बारह उनतीस तक और राहु काल का समय है शाम चार बजे से शाम पाँच तीस तक। राहु काल के समय में कोई भी नया और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। बात करते हैं आज के राशिफल की। तो वृषभ वालों, आज का दिन आपके लिए वैसे तो ठीक है, पर बेवजह थोड़ा सा तनाव परेशान कर सकता है। धन आने के नए स्रोत बनेंगे। ऑफिस में किसी बड़े अधिकारी का विशेष सहयोग मिलेगा। दाम्पत्य जीवन उत्तम है। सॉफ्टवेयर इंजीनियर के आज दिन ज़्यादा अच्छा है, लाभ के अवसर मिलेंगे। और इस समय अगर आप सुबह उठकर योगा, ध्यान, एक्सरसाइज करते हैं तो आप दिन भर तरोताज़ा बने रहेंगे। किसी नए कॉन्टैक्ट से आपको ज़्यादा फायदा होगा और लोगों को अपनी उदारता का आप बेवजह फ़ायदा मत उठाने दें। हालांकि आज किसी अपने की बेरुखी आपको हट कर सकती है। अगर आप विवाहित हैं तो उत्तम आपका लाइफ है और प्रेम जीवन में थोड़ा सा रिश्तों का ध्यान बनाए रखें तो आपके लिए बढ़िया रहेगा। आर्थिक मामलों में आज शुभ संकेत हैं। धन संबंधी मामलों में आप नज़रें बनाए रखें, किसी को भी उधार देने से बचें और शत्रु आपको थोड़ा सा हानि पहुंचा सकता है। हो सकता है आप व्यापारी हैं, आपके शत्रु आपके पीछे पड़े हुए हैं तो थोड़ा सा संभल के रहना होगा। वाहन, मशीन या अन्य सामानों का प्रयोग सावधानी से कीजिएगा। बच्चे या फिर बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य का भी थोड़ा ख्याल रखें और आप धनोपार्जन करने में आज सफल रहेंगे। अब देखिए, आज विनायक चतुर्थ चतुर्थी भी है तो आज के दिन अपनी काम की नीति चिंतन मनन से तैयार करें तो उत्तम है। और आज नकारात्मक विचार मन पर हावी होने बिल्कुल भी ना दें। रोजगार में बदलाव आने के भी संकेत हैं। हालांकि धन आने के नए स्रोत बन रहे हैं, रुका हुआ धन मिलेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगा और इसमें मेहमानों का आगमन भी हो सकता है, तो इसके लिए आप तैयार रहें। आज संतान के करियर से लेकर कोई बड़ी गुड न्यूज या शुभ समाचार मिल सकता है। और आज के दिन घर की मरम्मत, रखरखाव संबंधी कार्यों में थोड़ा बहुत खर्चा होगा। अपने बजट को बिगड़ने ना दें, सावधान रहें। आयात निर्यात से जुड़े व्यापारी को सफलता मिलेगी। निजी बातों को किसी के सामने बताने से बचें। गुप्त रूप से कार्य करने पर आज आपको ज़्यादा सफलता मिलती हुई दिख रही है। तो क्रोध आवेश के अतिरेक से बचना है। शैक्षणिक कार्यों में सफलता है। संतान की ओर से कोई बढ़िया समाचार है। परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थान पर जा सकते हैं और कार्य क्षेत्र में छोटे मोटे व्यवधान है, इसका आपको ध्यान रखना है। कारोबार में हालांकि ग्राहक जुड़ रहे हैं, लेकिन फिर भी आपको न, शत्रुओं पर नज़रें बनाए रखना है। आज व्यस्त दिनचर्या है और थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का भी ख्याल रखें और हर बात को सच मानने की गलती बिल्कुल भी ना करें। वैसे अपने जीवन और स्वास्थ्य दोनों का सम्मान करें और आज के दिन सही समय पर आपकी सहायता किसी को बड़ी परेशानी से बचा सकता है। आपका प्रिय आपके लिए खुशी के पलों को लाएगा। अगर आप खरीदारी पर जाएं तो ज़रूरत से ज़्यादा जेब ढीली बिल्कुल भी ना करें। और आपकी बात करने का तरीका आज बहुत अच्छा नहीं दिख रहा, ऐसे में आपका मान सम्मान खो सकता है, थोड़ा ख्याल रखिएगा।
आज हालांकि अपनी भावनाओं को आप लोगों के सामने व्यक्त करना आपको आज कला सीखना चाहिए। जो लव रिलेशनशिप में उनके लिए हालांकि अच्छा वक्त है, पर बहुत अच्छा है ऐसा हम नहीं कह सकते। कार्य क्षेत्र में किसी विपरीत परिस्थिति में क्रोध करने से भी बचना होगा।